नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CHSL 15 April के सभी शिफ्ट में पूछे गए मेमोरी बेस्ड मैथ्स के क्वेश्चंस की। टोटल 50 प्रश्न के ऊपर, 50 से 55 प्रश्न के बीच में है, तो 50 से 55 मिनट से ज़्यादा का समय नहीं लूँगा और आप लोग अच्छे प्रश्नों को नोट करते चलें। इससे पहले मैंने 12 अप्रैल और 13 अप्रैल के सारे प्रश्न आपको करवा दिए हैं मेमोरी बेस्ड। आपने अगर वो नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप जाके वो देख सकते हैं। पीडीएफ मैंने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दिया, अगर आपने वो नहीं देखा तो जाके देख सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले प्रश्न पे आते हैं। ठीक है, पहला प्रश्न देखिएगा, पहली शिफ्ट के पहले प्रश्न पे कहा गया x प्लस वाई फाइव दिया गया है, one upon x plus one upon y is equal to twenty two दिया गया है, तो आपसे x cube plus y cube की वैल्यू पूछी गई। देखो x cube plus y cube का फार्मूला बेसिकली क्या होता है, ये होता है एक्स प्लस वाई ब्रैकेट में x square plus y square minus x y, जिसको हम लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर और माइनस थ्री एक्स वाई, यही लिख सकते हैं। यानी हमें एक्स प्लस वाई तो पता है, अगर एक्स वाई कहीं से पता चल जाए तो हम इसमें वैल्यू पुट कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो फटाक से यहाँ पे ये ये सॉल्व करो, one upon x plus one upon y कितना हो जाएगा, वो x plus y upon x y is equal to कितना दिया गया है ट्वेंटी टू। तो यहाँ से हम कह सकते हैं x y is equal to हो जाएगा x plus y upon twenty two, यानी कि फाइव बाई ट्वेंटी टू। तो पुट कर दो वैल्यू, यानी यहाँ से हमारा हो गया पाँच इंटू पच्चीस माइनस तीन गुणे पाँच बटे बाईस, पाँच कॉमन ले लो तो बचेगा पच्चीस, यहाँ अंदर बचेगा पाँच माइनस तीन बटे बाईस यानी एक सौ सात बटे बाईस, गुणा कर दो तो ये हो जाएगा आपका हाँ पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर के पचहत्तर, पच्चीस इक्यानवे पच्चीस एक छब्बीस और बटे बाईस, यही आपका आंसर हो जाएगा, राइट। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है बड़ा लेकिन करने में बड़ा आसान है। कहा गया R S twelve thousand fifty is divided into two parts of which the first part is given at the rate of ten percent per annum compound interest and second part at a rate of ten percent per annum simple interest. After two years if the amount of both parts become equal then how much money is given on the compound interest. कहा गया कि बारह हज़ार पचास रुपये को दो भागों में डिवाइड किया जाता है। हम मान लेते हैं पहला भाग ए है भाई साहब और दूसरा भाग बी है, ठीक है। पहले भाग को कहा गया कंपाउंड इंटरेस्ट के दस परसेंट रेट पे और दूसरे को भी दस परसेंट लेकिन सिंपल इंटरेस्ट पे। यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट है और यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट है, राइट। आपको पता है कि कंपाउंड इंटरेस्ट पे दस परसेंट कहने का मतलब हो गया कि दो साल में हमें कितना मिल जाएगा, दस परसेंट, दस परसेंट का सक्सेसिव यानी इक्कीस परसेंट कंपाउंड इंटरेस्ट मिल जाएगा। और सौ परसेंट धन अपने आप में है यानी ये धन हो जाएगा एक सौ इक्कीस परसेंट। और साधारण ब्याज की बात करें तो एक साल में दस परसेंट, दो साल में बीस परसेंट, तो धन कितना हो जाएगा एक सौ बीस परसेंट। और आपसे यही कहा गया कि एक सौ इक्कीस परसेंट ए का एक सौ बीस परसेंट बी के बराबर है, यानी हम कह सकते हैं कि ए का एक सौ इक्कीस परसेंट बी के एक सौ बीस परसेंट के बराबर है, तो हम कह सकते हैं ए बाई बी बराबर हो जाएगा एक सौ बीस बाई एक सौ इक्कीस, यही तो हो जाएगा A by B is equal to एक सौ बीस बाई इक्कीस। अब आपको निकालना है ए की वैल्यू, तो आप कहेंगे कि ए अनुपात बी एक सौ बीस अनुपात एक सौ इक्कीस है, तो ए बराबर हो जाएगा एक सौ बीस बटे ए धन बी। अरे देखो ए कितना हो जाएगा, ए आपको पता है कि ए अगर 120 हो, बी 121 हो, तो आपको पता है कि ए की वैल्यू हम कैसे निकाल पाएंगे। ए बराबर हो जाएगा 120 अनुपात बटे 241, ये इतना हिस्सा हो जाएगा कितने का, 12050 का। समझिएगा, ए को 120 माने बी को 121, तो टोटल धन कितना बन रहा है 241, यानी 241 में से 120 ए है, तो आप जान पाएंगे कि अगर दो सौ बीस, दो सौ इकतालीस में से एक सौ बीस ए है तो बारह हज़ार पचास में से कितना हो जाएगा, बारह हज़ार पचास गुणे एक सौ बीस बटे दो सौ इकतालीस, दो सौ इकतालीस से एक काटोगे पचास आ जाएगा, पचास गुणे एक सौ बीस यानी कि छः हज़ार, यानी पहला हिस्सा हो गया छः हज़ार, और दूसरा हिस्सा पूछा जाता तो छः हज़ार पचास हो जाता, राइट। अगले प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न देखिएगा, कहा गया in a circle A B is diameter having centre C, having centre O, sorry A B वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र ओ है, हम ड्रा कर ले रहे हैं। ए बी वृत्त का व्यास है, ये ए बी है, ये ए है भाई साहब, ये है बी, इसका जो सेंटर है ये ओ है। कहा गया सी कहीं पे कोई बिंदु है, सी एक बिंदु यहाँ पे है। कहा गया सी ए बी बराबर आपको दिया गया बयालीस अंश, यानी ये वाला कोण बयालीस अंश है, तो आपसे सी ओ बी पूछा गया। आपको पता है सी ए बी अगर बयालीस है तो ये कितना हो जाएगा, आपको पता है जीवा सी बी द्वारा वृत्त के परिधि पे बना कोण बयालीस अंश का, तो वृत्त के केंद्र पे बना कोण कितना हो जाएगा, बयालीस का दूना यानी चौरासी अंश का, ठीक है। तो सी ओ बी कितना हो गया, एट्टी फोर डिग्री। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया the down stream speed is 150% more than up stream speed of a boat. कहा गया कि जो डाउन स्ट्रीम स्पीड है वो अप स्ट्रीम स्पीड से 150% ज़्यादा है, यानी कि धारा के जो दिशा में चाल है वो धारा के विरुद्ध चाल की 150% ज़्यादा है। यानी कि अगर हम अप स्ट्रीम स्पीड को टू एक्स माने तो डाउन स्ट्रीम कितनी हो जाएगी, डाउन स्ट्रीम हो जाएगी टू एक्स और इसका डेढ़ सौ परसेंट, डेढ़ सौ परसेंट कितना हो जाएगा तीन एक्स, यानी दो एक्स से तीन एक्स ज़्यादा, यानी कि डाउन स्ट्रीम हो जाएगी फाइव एक्स। यहाँ पे ये ध्यान देना है कि डेढ़ सौ परसेंट ज़्यादा है, डेढ़ सौ परसेंट नहीं है, डेढ़ सौ परसेंट ज़्यादा, यानी टोटल सौ परसेंट अपने आप में डेढ़ सौ और, यानी ढाई सौ परसेंट, यानी टू एक्स का ढाई सौ परसेंट पाँच है। अब आप देखिए कहा कि अस्सी किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाएगी तो अस्सी बटे डी यानी अस्सी बटे पाँच एक्स का समय लगेगा, प्लस कहा गया पचास किलोमीटर अप स्ट्रीम जाएगी, पचास किलोमीटर अप स्ट्रीम मतलब पचास बटे टू एक्स का समय लगेगा, और टोटल समय आठ पॉइंट दो घंटे यानी आठ से ही एक बटे पाँच, यानी आप कह सकते हैं इकतालीस बटे पाँच घंटे का टोटल समय लगता है। आपसे कहा गया डाउन स्ट्रीम स्पीड निकालें, यानी अगर आप एक्स निकाल लें तो पाँच एक्स आप आराम से निकाल सकते हैं। अब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ एलसीएम हो जाएगा दस एक्स, राइट। यहाँ पे कितने से गुणा होगा दो से, यहाँ पे पाँच से, यानी एक सौ साठ और प्लस ढाई सौ यानी कि चार सौ दस हो जाएगा, और ये बराबर हो जाएगा इकतालीस बटे पाँच, इकतालीस से एक अट्टा दस हो गया, दस से दस कट गया, यानी एक्स बराबर पाँच आ गया। अब एक्स बराबर पाँच आ गया तो आपसे डाउन स्ट्रीम पूछा गया था, यानी पाँच पच्चीस पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटे आपका आंसर हो जाएगा, राइट। प्रश्न देखिएगा, अगर उनचास ए स्क्वायर प्लस पच्चीस B square is equal to तीस, तो A B is equal to एक, तो आपको सात ए प्लस पाँच बी की वैल्यू निकालनी। आप एक चीज़ बताइए, अगर हम बात करें कि सात ए प्लस पाँच बी का होल स्क्वायर कितना होगा, तो आप कहेंगे सात ए प्लस पाँच बी का होल स्क्वायर बराबर हो जाएगा इसका होल स्क्वायर, ये बराबर हो सात ए का स्क्वायर उनचास ए स्क्वायर प्लस पाँच बी का स्क्वायर यानी पच्चीस बी स्क्वायर, राइट, और प्लस टू ए बी यानी two into seven A into five B यानी कि सत्तर ए बी।
यानी यहाँ से उनचास ए स्क्वायर प्लस पच्चीस बी स्क्वायर तीस है और प्लस सत्तर ए बी यानी सत्तर ये हो जाएगा, यानी टोटल सौ हो जा रहा है। अगर इसका स्क्वायर सौ है तो ये कितना हो जाएगा, अंडर रूट सौ यानी कि दस प्लस माइनस दस, यानी कि आपको प्लस दस प्रेफर करना है। बाकी ऑप्शन में अगर माइनस प्लस माइनस दोनों रहेगा तो प्लस माइनस वाला मार्क कर दीजिएगा। प्रश्न देखिएगा, कहा कि if the selling price is five lakhs for selling a product at twenty eight percent profit, कहा गया अट्ठाईस परसेंट प्रॉफिट में बेचते हैं, यानी सौ की खरीदें अगर अट्ठाईस परसेंट में बेचें तो एक सौ अट्ठाईस प्रॉफिट में बिक, मतलब एक सौ अट्ठाईस में बिकेगा, और ये एक सौ अट्ठाईस बराबर दिया गया पाँच लाख। तो कहा गया कि then what will be selling price if the product is sold at thirty two percent profit, यानी एक सौ अट्ठाईस बराबर अगर पाँच लाख है तो आपसे पूछा गया बत्तीस परसेंट प्रॉफिट यानी एक सौ बत्तीस में बेचने पर कितने में बिकेगा। आप कहेंगे एक सौ अट्ठाईस बराबर पाँच, तो एक बराबर पाँच बटे एक सौ अट्ठाईस, तो एक सौ बत्तीस बराबर पाँच बटे एक सौ अट्ठाईस गुणे एक सौ बत्तीस। चार से काट दीजिएगा, चार से कटेगा चार तिया बारह, चार दूनी, चार से कटेगा तैंतीस, यानी पाँच गुणे तैंतीस बटे बत्तीस, यानी एक सौ पैंसठ बटे बत्तीस आएगा आपका, यानी पाँच सही पाँच बटे बत्तीस, पाँच सही पाँच बटे बत्तीस लाख में बेचना पड़ेगा बत्तीस परसेंट प्रॉफिट लेने के लिए। ये प्रश्न देख लो, कहा कि cos x is equal to two by three हो तो two sec square x plus two tan square x minus six की वैल्यू क्या होगी। देखो यहाँ से कॉस एक्स बराबर इतना दिया गया है तो यहाँ से सेक एक्स कितना मिल जाएगा, तीन बटे दो मिल जाएगा, राइट। इज्जत से लिख दो तीन बटे दो। आपको पता होगा कि टेन स्क्वायर एक्स को हमको सेक स्क्वायर एक्स को लिख सकते हैं या टेन स्क्वायर एक्स को बात करें तो टेन स्क्वायर एक्स बराबर होता है sec square x minus one, sec square minus one, sec square x minus one बराबर होता है टेन स्क्वायर एक्स, ठीक है। तो हम इसको टेन स्क्वायर एक्स की जगह पे ये रख सकते हैं। अब यहाँ पे पुट कर दो तो ये हो गया टू सेक स्क्वायर एक्स और plus two tan square x मतलब two sec square x minus two और माइनस सिक्स ऑलरेडी दिया हुआ है, यानी आपका हो गया four sec square x minus eight. Sec square x की वैल्यू रख दो, यानी फोर इंटू तीन का स्क्वायर नौ बट्टे चार माइनस आठ, यानी चार चार कट गया, नौ माइनस आठ आपका आंसर एक हो गया। समझ आ गया। कहा गया ए बी सी और डी ई एफ जो है सिमिलर ट्रायंगल्स हैं, सिमिलर मतलब होता है समरूप। If ratio of their areas is forty nine is to four, A B बराबर दस, बी सी बराबर चौदह, ए सी बराबर इक्कीस, तो आपको ई एफ की लंबाई निकालनी। देखो आपको दिया गया ए बी सी जो है ये सिमिलर है डी ई एफ के, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं, A B C and another one D E F, right. ये सिमिलर है यानी कि समरूप है, ये सब समरूपता की साइन होती है। अब कहा गया कि ratio of their areas, area का रेशियो क्या होता है आपको पता होना चाहिए। सिमिलर ट्रायंगल्स के जो एरिया का रेशियो होता है वो करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो के वर्ग के बराबर होता है। ए बी आपको दस दिया गया है, बी सी चौदह दिया गया है, ए सी बराबर इक्कीस दिया गया है, ठीक है। तो आपसे कहा गया ई एफ की लंबाई निकालो, यानी ये एक्स निकालो। आपको पता होगा अगर हम इनके ए बी सी की और डी ई एफ की एरिया का रेशियो निकालें, यानी कि ट्रायंगल ए बी सी की एरिया, ये एरिया समझ लीजिएगा लिखा हुआ है, बटे ट्रायंगल डी ई एफ की एरिया, जो एरिया है यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ एरिया का रेशियो, ये बराबर हो जाएगा, इसकी अगर बी सी आधार ले रहे हैं चौदह तो इसका भी ई एफ लेना पड़ेगा एक्स और इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। और आपको एरिया का रेशियो दिया गया उनचास बटे चार, यानी हम कह सकते हैं चौदह बटे एक्स बराबर सात बटे दो, है ना। तो यहाँ से हमारा एक्स बराबर हो जाएगा, एक्स बराबर कितना हो जाएगा सात से चौदह कटेगा दो, दो दूनी चार, यानी एक्स बराबर चार, यानी ई एफ की लंबाई कितनी आ गई चार। समझ आ गया। तो समरूप त्रिभुजों के लिए आपको ये पता होना चाहिए जो उनके एरिया का रेशियो होता है वो होता है उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो के स्क्वायर के बराबर। और अगर पेरीमीटर का रेशियो पूछा जाए तो पेरीमीटर का रेशियो क्या होता है, वो उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो के बराबर होता है। ये मैंने जो नोट्स प्रोवाइड किया था आपको उसमें सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, तो आप टेलीग्राम चैनल पर जाके मेरा एडवांस मैथ्स का नोट्स देख सकते हैं, राइट। कहा गया तीस आदमी कार्य को सोलह दिन में कर सकते हैं, बीस आदमी। अब आपको पता है तीस आदमी सोलह दिन में M one into D one बराबर होता है M two into D two. यहाँ से डी टू बराबर आ जाएगा, यहाँ डी टू लिख दे रहा हूँ, बीस से कटेगा डेढ़, डेढ़ गुणे सोलह चौबीस, यानी कि चौबीस दिन लगेंगे, राइट। कहा गया साइन एक्स बराबर कॉस एक्स कब होता है, साइन एक्स बराबर कॉस एक्स, एक्स बराबर पैंतालीस अंश आपको पता होगा तभी ये होगा। Two tan square, two tan square पैंतालीस यानी कि टू इंटू वन, साइन पैंतालीस वन बाई रूट टू का square one by two minus one, तो दो में से एक घटेगा एक और प्लस एक बटे दो यानी तीन बटे दो आपका आंसर हो जाएगा। कहा गया टू ट्राइंगल्स आर सिमिलर और उनका पेरीमीटर बहत्तर और तैंतालीस दशमलव दो है, तो उनके एरियाज का रेशियो बताओ। आपको पता होना चाहिए कि एरिया का जो रेशियो होता है यानी एरिया वन बटे एरिया टू ये बराबर होता है साइड वन बटे साइड टू, पहले ट्रायंगल की साइड करस्पॉन्डिंग साइड बटे दूसरे साइड का स्क्वायर, या हम कहें पहले का पेरीमीटर दिया है दूसरे का पेरीमीटर दिया है इसका स्क्वायर, या हम कहें इसकी मीडियन दी है इसका मीडियन दिया हुआ है इसका स्क्वायर, ये एरिया के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा। अब आपको पेरीमीटर पता है तो ये वाला फार्मूला ये वाला फार्मूला यूज़ कर लो, यानी यहाँ से हमारे एरिया का रेशियो हो जाएगा बहत्तर बटे तैंतालीस दशमलव दो, बारह से काट देंगे छः, बारह से काटेंगे तीन दशमलव छः हो जाएगा, या हम कह सकते हैं कि साठ बटे छत्तीस यानी कि पाँच बटे छः लिखा हुआ है, एक मिनट, साठ बटे छत्तीस पाँच बटे तीन होता है, यानी इसी का स्क्वायर कर देना है हमें, यानी इसके एरियाज का रेशियो हो जाएगा पच्चीस बटे नौ, राइट, पच्चीस बटे नौ इनकी एरियाज का रेशियो हो जाएगा। कहा साइन ए बराबर zero point five where A lies between पैंतालीस और पाँच सौ चालीस, तो ए बाई थ्री की वैल्यू बताओ। अब देखो साइन ए बराबर जीरो पॉइंट फाइव, तो आप कह सकते हैं साइन ए बराबर जीरो पॉइंट फाइव मतलब एक बटे दो। साइन कितने अंश की वैल्यू एक बटे दो होती है, आप कहेंगे तीस अंश, लेकिन आपको ए की वैल्यू पैंतालीस और पाँच सौ चालीस के बीच में लेना है, तो आप कहेंगे ए बराबर तीस हम ले नहीं सकते, तो ए बराबर आप क्या लेना पड़ेगा फिर, ए बराबर डेढ़ सौ ले लो। साइन डेढ़ सौ की वैल्यू कितनी होती है, साइन वन फिफ्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, साइन नाइन्टी प्लस सिक्सटी यानी कि कॉस सिक्सटी, और कॉस सिक्सटी होता है वन बाई टू, यानी कि साइन डेढ़ सौ बराबर हो गया एक बटे दो, यानी ए की वैल्यू हो गई डेढ़ सौ, जो कि चौवन और पैंतालीस और पाँच सौ चालीस के बीच पड़ता है। अब आपसे कहा गया ए बाई थ्री निकालो, यानी ए बाई थ्री डेढ़ सौ बाई थ्री यानी फिफ्टी डिग्री हो जाएगा, राइट। कहा गया average of some people is 75, five people whose average is 66.6 join the group and 13 people whose average is 72 exit the group, then overall average is decrease by 1.6 to find the number of people initially. अब ऐसा प्रश्न है, आपको कुछ भी नहीं करना, बेसिक पे चले जाना। हम मान लेते हैं एक्स पीपल थे तो टोटल एवरेज कितना, मतलब टोटल कितना रहा होगा, अगर एवरेज पचहत्तर है तो टोटल रहा होगा पचहत्तर इंटू एवरेज यानी पचहत्तर एक्स। अगर पाँच लोग जिनका एवरेज छाछठ पॉइंट छः है, छाछठ पॉइंट छः है, वो ज्वाइन कर लेते हैं, छियासठ पॉइंट छः जिनका एवरेज है पाँच लोगों का, तो कुल कितना हो जाएगा पाँच गुणे छियासठ यानी कि तीन सौ तीस और तीन और तीन सौ तैंतीस ये ऐड हो जाते हैं, ठीक है। फिर कहा गया तेरह लोग जिनका एवरेज बहत्तर है वो निकल जाते हैं, तेरह लोग बहत्तर एवरेज वाले निकलेंगे तो तेरह गुणे बहत्तर यानी तेरह दूना छब्बीस, तेरह दूना छब्बीस और तेरह सत्ते इक्यानवे दो तिरानवे यानी कि नौ सौ छत्तीस हमारा निकल गया यहाँ से, ठीक है। अब कहा गया कि एवरेज कितना बचा, एक दशमलव छः दो घट जाता है, एक दशमलव छः दो घटेगा यानी पचहत्तर था तो अभी कितना बचेगा तिहत्तर दशमलव तीन आठ, इतना तो बचेगा। और ये कितने लोगों का बचा, आपको पता कितने लोग थे, एक्स लोग थे, पाँच लोग पहले जुड़े, तेरह लोग निकले, यानी कि अभी बचे कितने, एक्स माइनस एट लोग बचे होंगे। बस इसी को सॉल्व कर लेना है, एक्स की वैल्यू निकाल लेनी है, ठीक है। तो आप यहाँ से सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपका हो जाएगा पचहत्तर एक्स है, यहाँ पे तिहत्तर दशमलव तीन आठ एक्स है, यानी ये हो जाएगा one point six two x is equal to ये हो जाएगा आ, कितना हो जाएगा नौ सौ छत्तीस माइनस तीन सौ तैंतीस और माइनस ये कितना लिखा हुआ है, आ, ये आपका लिखा हुआ है तिहत्तर पॉइंट तीन आठ गुणे आठ, ये लिखा हुआ। अब इसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल लीजिएगा, x की जो वैल्यू आएगी वही नंबर ऑफ पीपल्स इनिशियली हो जाएगा, राइट। अब यहाँ पे मैं कैलकुलेशन करता आपका टाइम वेस्ट होता है, इस वजह से मैंने नहीं किया। अब कैलकुलेशन कौन फ़ायदा एक मिनट में बेकार कर दूँ। अगर ratio of curved surface area and volume of cylinder is four is to seven, radius निकालनी है। कर्व्ड सरफेस एरिया सिलेंडर के लिए क्या होती है, two into pi into R into H, जहाँ पे आर रेडियस और एच ऊंचाई होती है। और सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच. इसका जो रेशियो है वो चार अनुपात सात दिया हुआ है। तो यहाँ से एच एच कट गया, पाई से पाई कट गया, आर से इसकी पावर कट गई, यानी two by R is equal to हो गया फोर बाई सेवन, राइट। तो आपसे रेडियस निकालने को कहा गया तो रेडियस बराबर हो जाएगा सात दूनी चौदह बटे चार यानी कि तीन दशमलव पाँच। कहा गया एक बॉल है जिसकी कॉस्ट प्राइस, पता नहीं कौन सी बॉल है, ये मुझे लग रहा है लालीगा वगैरह इससे होता होगा, तेरह हज़ार चार सौ रुपये है। कहा गया चार परसेंट प्रॉफिट पे बेची गई, सेलिंग प्राइस क्या होगा। अब तेरह हज़ार चार सौ का चार परसेंट निकाल लो, तो चार परसेंट निकालने के लिए इसमें चार से गुणा कर दो, यानी चार चौको सोलह, चार तिया बारह, एक तेरह, चार एक नम चार एक पाँच, यानी पाँच सौ छत्तीस रुपये प्रॉफिट के साथ। तेरह हज़ार चार सौ क्रय मूल्य था, पाँच सौ छत्तीस प्रॉफिट अगर लेंगे तो तेरह हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये की वो बिकेगी, राइट, तेरह हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये की ये बिकेगी, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया x plus y plus z बराबर पाँच, one upon x plus one upon y plus one upon z बराबर इतना, एक्स वाई जेड इतना, तो आपको निकालना है x square plus y square plus z square. आपको एक चीज़ ध्यान देना है कि इसका इसका कोई कार्य नहीं है। आप यहाँ से one upon x plus one upon y plus one upon z अगर सॉल्व करेंगे तो यहाँ से हमें मिल जाएगा x y plus y z plus z x बराबर जीरो, ठीक है, ये तो मिलेगा। अब ये मिल गया तो आपको पता है x square plus y square plus z square क्या होता है, x plus y plus z का होल स्क्वायर और minus two times of x y plus y z plus z x, यही होता है, आपको पता ही होगा, ठीक है। तो x plus y plus z का होल स्क्वायर पच्चीस और माइनस इसकी वैल्यू जीरो है तो ये जीरो हो जाएगा, यानी पच्चीस माइनस जीरो पच्चीस आपका आंसर हो जाएगा।
कहा गया cos x minus y is equal to root three by two, sine x plus y बराबर हाफ, तो आपसे वैल्यू निकालने को कहा गया एक्स की। अब देखिएगा कॉस एक्स माइनस वाई बराबर रूट थ्री बाई टू है, तो आप कहेंगे कि कॉस कितने वैल्यू, कॉस कॉस कितने डिग्री की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, तो आप कहेंगे तीस अंश, यानी एक्स माइनस वाई बराबर दिया गया तीस। इसको सॉल्व करेंगे तो आप कहेंगे एक्स प्लस वाई बराबर है तीस, यही तो है। अरे साइन कितने अंश की वैल्यू तीस होती है। अब दोनों को जोड़ देंगे तो two x is equal to sixty आ जाएगा, तो यानी एक्स बराबर यहाँ से तीस आ जाएगा। अब एक्स बराबर तीस तो वाई बराबर जीरो आपको निकालना था केवल एक्स। अगला प्रश्न देखिएगा, सेकंड शिफ्ट के पहले प्रश्न पे आ रहे हैं। कहा गया three p plus five m is equal to five, five p m is equal to six, आपको nine p square minus twenty five m square निकालना है। अब देखो nine p square minus twenty five m square को हम थ्री पी का स्क्वायर माइनस फाइव एम का स्क्वायर लिख सकते हैं, यानी ये लिखा हुआ three p plus five m, क्या लिखा हुआ three p plus five m और into three p minus five m, ये तो लिखा हुआ a plus b into a minus b. अब three p plus five m की वैल्यू आपको पता है, यानी आपको three p minus five five m निकालना है। आपको पता होगा कि three p minus five m बराबर हो जाएगा अंडर रूट में three p plus five m का होल स्क्वायर, ये तो हो जाएगा three p plus five m का whole square minus four times of four times of क्या होता है ए बी, ए कितना है तीन पी, बी कितना है फाइव एम, यानी कि four times of three p into five m, क्योंकि आपको पता है ए माइनस बी बराबर होता है अंडर रूट में ए प्लस बी का whole square minus four a b, तो यहाँ पे ए है थ्री पी और फाइव एम है बी की वैल्यू, तो यहाँ चार तिया बारह पंचे साठ, यानी ये हो गया अंडर रूट में three p plus five m का होल स्क्वायर, यानी कि पच्चीस माइनस चार तिया बारह पंचे साठ, साठ छक्के तीन सौ साठ, यानी ये हो गया माइनस में अंडर रूट तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पैंतीस, माइनस में अंडर रूट तीन सौ पैंतीस, इसकी वैल्यू आ गई। अब आपको पता है three p plus five m है फाइव और इसकी वैल्यू है minus root three three five, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी five times of root minus three three five. अगर डाटा यही रहा होगा तो यही आंसर हो जाएगा, बस आपको ये ध्यान रखना था, ठीक है। ये प्रश्न कुछ इस प्रकार से था, लेकिन टाइप करने में मुझे दिक्कत हुई। देखो ये इस प्रकार से था, one by nine divided by one by nine of one by nine, फिर into one by nine whole divided by one by nine plus one by nine. अब वन बाई नाइन हर जगह दिख रहा है, तो आप एक काम करिए वन बाई नाइन यहाँ से काट दीजिए, तो ये वन प्लस वन बचेगा टू, यानी आपका लिखा हुआ हाफ इंटू में। अब one by nine of one by nine करोगे तो वन बाई एट्टी वन हो जाएगा। वन बाई एट्टी वन से अगर आप वन बाई नाइन में डिवाइड करोगे तो ये कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, यानी नाइन इंटू हाफ यानी कि नाइन बाई टू लिखा हुआ है, आप सॉल्व कर लीजिएगा। कहा गया अगर छियानवे सौ पचासी को ए बी सी के बीच इस प्रकार से डिवाइड किया जाता है कि one by fourth of A यानी A by four is equal to B by three, one by three of B मतलब B by three is equal to C by six, तो आपको ए की वैल्यू निकालनी। चार तीन और छः का एलसीएम अगर ले लें, ठीक है, या एलसीएम ना लो, इसको के के बराबर मान लो, तो ये ए बराबर आपका आ जाएगा फोर के या वन मान लो ऐसे, तो ए बराबर चार आ जाएगा, बी बराबर तीन आ जाएगा और सी बराबर छः, यानी ए बी और सी का जो रेशियो होगा वो कितना आ जाएगा चार तीन छः, राइट। अब आपको निकालना है ए, आपको पता है ए कितना है चार, आउट ऑफ चार तीन सात छः तेरह, यानी तीनों का योग दिया हो गया हो तो उसका चार बटे तेरह हिस्सा ए है। टोटल आपको योग पता है छियानवे सौ पचासी, तो ए की वैल्यू आ जाएगी तेरह सत्ते इक्यानवे, पाँच अट्ठावन, तेरह चौको बावन, तेरह पच्चीस पैंसठ, यानी कि सात सौ पैंतालीस गुणे चार, तो ये अट्ठाईस सौ हो जाएगा और ये एक सौ अस्सी यानी उनतीस सौ अस्सी आपका आंसर हो जाएगा। कहा गया A can do any work in seven days, B same work को बारह दिन में, ए सेवन डेज में, बी बारह दिन में। लिख लीजिएगा इसको तड़ाक से। कहा गया दोनों ने एक साथ तीन दिन कार्य किया, उसके बाद जो बचा हुआ कार्य था वो सी ने नौ दिन में पूरा किया, तो सी अकेले कितने दिन में कर देगा। बहुत आसान सा प्रश्न है। सात बारह और नौ का एलसीएम लेने जाओगे तो आपको मिलेगा छत्तीस सत्ते दो सौ बावन एलसीएम हो जाएगा, यानी ये एक दिन में भाई साहब करते हैं सात तिया इक्कीस, सात ये छत्तीस वर्क एक दिन में करते हैं, ये भाई साहब इक्कीस वर्क करते हैं और ये भाई साहब नौ दूनी अठारह, नौ अट्ठाईस वर्क करते हैं। एक मिनट, अब देखो ये नौ दिन में करते हैं, अब आपको ध्यान है ये छत्तीस एक दिन में करते हैं, ये इक्कीस एक दिन में करते हैं, दोनों मिलकर कितना करेंगे सत्तावन एक दिन में। अरे देख लीजिएगा छः एक सात और तीन दो पाँच, सत्तावन एक दिन में करेंगे, तीन दिन में कितना कर देंगे तीन सत्ते इक्कीस, तीन पच्चीस पंद्रह, दो सत्रह, यानी कि एक सौ इकहत्तर कर देंगे, यानी बचा कितना रहेगा इक्यासी वर्क बचा रहेगा। और सी भाई साहब नौ दिन में इक्यासी करते हैं, यानी एक दिन में नौ करते हैं, भाई एक दिन में नौ करते हैं तो पूरा वर्क कितने दिन में करेंगे दो सौ बावन टोटल करना है उनका, तो नौ एक दिन में करते हैं तो दो सौ बावन करने में दो सौ बावन बटे नौ यानी कि आपका नौ दूनी अट्ठारह या अट्ठाईस दिन लगाएंगे मेरे हिसाब से, नौ दूनी अट्ठारह, नौ अट्ठे बहत्तर, ठीक है। कहा गया distance between two persons A and B is eight eight four. A और बी दो व्यक्ति हैं जिनके बीच की दूरी जो दी गई है वो आठ आठ चार मीटर दी गई है। ए और बी के बीच की दूरी आठ आठ चार मीटर। कहा गया A and B moves in the same direction at the speed of eight metre per second and twelve metre per second. ये दोनों ये आठ की स्पीड से इस दिशा में चलते हैं, ये बारह की स्पीड से इसी दिशा में चलते हैं। तो कहा गया कितने समय में बी जो है वो ए को क्रॉस कर लेगा। अब मान लीजिए बी यहाँ पे है और ए यहाँ पे है, ठीक है, ये बी है और ये ए है, ठीक है, ऐसे चल रहे हैं। आपको पता है अगर एक सेकंड चलेंगे तो ये बारह है, ये आठ, दोनों सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं, यानी रिलेटिव स्पीड हो जाएगी बारह माइनस आठ यानी चार मीटर पर सेकंड, यानी एक सेकंड में चार मीटर कवर करेंगे। अब उनके बीच की दूरी है आठ सौ चौरासी, तो टोटल टाइम कितना लगने वाला है आठ सौ चौरासी बटे चार, यानी दो सौ इक्कीस सेकंड बाद बी जो है वो ए को आगे मतलब ए को क्रॉस कर जाएगा, राइट। कहा गया अगर n को छः से डिवाइड किया जाता है तो रिमाइंडर पाँच बचता है, अगर नाइन एन को छः से डिवाइड किया जाएगा तो रिमाइंडर क्या बचेगा। अब देखो n को छः से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर हमारा पाँच आता है। सबसे छोटी संख्या बताइए जिसको छः से डिवाइड करने पर रिमाइंडर पाँच है, आप कहेंगे वो संख्या पाँच ही हो जाएगी। पाँच को अगर छः से डिवाइड करोगे तो कितना शेषफल आएगा, पाँच आएगा। अब आप पाँच ले सकते हो, ग्यारह ले सकते हो, ठीक है, ग्यारह भी लेके मैं चेक करवा दे रहा हूँ। अब एन बराबर आपका पाँच आ गया, ठीक है।
पाँच एन यानी कि पैंतालीस को आपको डिवाइड करना है किससे, छः से, तो शेषफल कितना आएगा, छः सत्ते बयालीस यानी शेषफल तीन आएगा। अगर ऐसे हम ग्यारह लेते तो एन बराबर ग्यारह, तो नाइन एन कितना हो जाता है निन्यानवे, निन्यानवे को छः से डिवाइड करते तो ये सोलह बार जाता, छियानवे हो जाता है, यानी शेषफल कितना बचता तीन। यानी आपको ये ध्यान रखना है कि सबसे छोटी संख्या लेनी है ताकि कैलकुलेशन करने में आसानी हो। कहा गया डायमीटर ऑफ सेमी सर्किल यानी अर्ध वृत्त का जो डायमीटर है वो 5.6 है, ठीक है, ये 5.6 है, ये डायमीटर है, ठीक है। तो कहा गया find perimeter of that circle, perimeter निकालना है दैट सेमी सर्किल, यानी perimeter of that semi circle निकालना है। अगर सेमी सर्किल का पेरीमीटर पूछा जाए तो ये होता है पाई आर, ये देखिए यहाँ से चलते हैं यहाँ तक पहुँचते हैं, और प्लस टू आर ये वाला भी बस आपको पुट कर देना है, यानी पाई आपको पता है जब टू आर बराबर पाँच दशमलव छः है तो आर बराबर तीन दशमलव आठ, यानी कि ये हो गया pi plus two into R, यानी ये हो गया पाई प्लस टू यानी कि बाईस बटे सात धन दो यानी छत्तीस बटे सात, और गुणे ये कितना हो जाएगा टू पॉइंट एट, आर की वैल्यू टू पॉइंट एट, तो छत्तीस से कटेगा जीरो पॉइंट चार यानी छत्तीस गुणे जीरो पॉइंट चार यानी चौदह पॉइंट चार सेंटीमीटर आपका टोटल सर टोटल पेरीमीटर हो जाएगा। यानी आपको पेरीमीटर पता होना चाहिए सेमी सर्किल के लिए, pi R plus two R होता है। कहा गया किसी वस्तु को अगर पंद्रह परसेंट लॉस पे बेचे तो सतासी सौ पचास की बिकती है। कहा गया सेलिंग प्राइस क्या होगा अगर इसे पंद्रह परसेंट प्रॉफिट पे बेचे। पंद्रह परसेंट लॉस पे बेचने का मतलब एट्टी फाइव परसेंट में बिक रही है, एट्टी फाइव परसेंट आपको दिया गया आठ सात पाँच जीरो, तो आपसे पूछा गया पंद्रह परसेंट प्रॉफिट यानी एक सौ पंद्रह परसेंट में बेचने पे कितने में बिकेगी। अब आप इसको काट पीट लो, सत्रह पच्चे पचासी, सत्रह पच्चे पचासी, ये सत्रह से नहीं कट रही है, है ना, यानी पचासी परसेंट सतासी सौ पचास है तो एक परसेंट हो जाएगा सतासी सौ पचास बट्टे पचासी, हाँ एक सौ पंद्रह परसेंट हो जाएगा सतासी सौ पचास बट्टे पचासी गुणे एक सौ पंद्रह, राइट। पाँच से काट दो ये सत्रह आ जाएगा, पाँच से काटोगे तेईस आ जाएगा, और अब ये सत्रह से काट लो, सत्रह पच्चे पचासी और सत्रह पच्चे पचासी हो गया, या आप ऐसे तेईस का उड़ा कर लो, नहीं सत्रह से काट दो, सत्रह पच्चे पचासी हो गया, और ये दो पच्चीस बच रहा है, सत्रह एक नम सत्रह, आठ पच्चीस बच रहा है, यहाँ पे सतासी सौ पचपन कर लीजिएगा, ठीक है, शायद हो सकता है गलत दिया गया हो, तो सत्रह पच्चे पचासी होता, फिर दो पच्चीस हो जाता, सत्रह एक नम सत्रह, और यहाँ पे पचपन होता तो ये आठ बच जाता, आठ पच्चे पचासी, सत्रह पच्चे पचासी, यानी कि ये अगर सतासी सौ पचपन होता तो ये पूरा पूरा कट जाता है, यानी एक सौ पंद्रह परसेंट पे बेचते तो तेईस पंचे एक सौ पंद्रह, हासिल आती ग्यारह, तेईस एक नम तेईस ग्यारह चौंतीस, हासिल आई तीन, और तेईस पंचे एक सौ पंद्रह तीन एक सौ अट्ठारह, यानी ग्यारह हज़ार आठ सौ पैंतालीस की बेचते तो पंद्रह परसेंट प्रॉफिट में बिकता है। आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे डाटा थोड़ा सा चेंज कर लीजिएगा, सतासी सौ पचपन कर लीजिएगा, ठीक है, तो आपको सॉल्व करने में आसानी होगा। अदरवाइज आप देख लीजिएगा पचास पंद्रह परसेंट लॉस यानी पचासी में पचासी परसेंट आपको दिया गया सतासी सौ पचपन, ठीक है, तो एक परसेंट कितना हो जाएगा सतासी सौ पचपन बटे पचासी, पचासी से काटेंगे तो पाँच से कटेगा पहले ये, ये सत्रह हो जाएगा, पाँच से कटेगा ये पाँच सत्रह और ये एक सौ पचहत्तर ये, अब सत्रह से काटेंगे तो ये एक सौ तीन हो जाएगा, ठीक है। तो एक परसेंट बराबर एक सौ तीन, तो एक सौ पंद्रह परसेंट ग्यारह हज़ार आठ सौ पैंतालीस हो जाएगा। कहा गया टेन एक्स पंद्रह हो तो सेक एक्स, आपको ध्यान देना है कि टेन एक्स पंद्रह हो तो सेक एक्स कितना होता है, सेक स्क्वायर एक्स बराबर होता है one plus tan square x, तो सेक एक्स बराबर हो जाएगा वन प्लस टेन एक्स का स्क्वायर, यानी कि पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, यानी एक प्लस दो सौ पच्चीस यानी अंडर रूट में दो सौ छब्बीस हो जाएगा, ठीक है। बस आपको ये पता होना चाहिए कि जो सेक एक्स होता है वो कितना होता है, अंडर रूट में one plus tan square x. Data से हमें मतलब नहीं है, बस हमें फार्मूला पता होना चाहिए ताकि हमें जब भी कोई वैल्यू आए तो हम पुट कर पाएँ। कहा कि एक्स प्लस वाई इतना है, x square plus y square इतना है, तो एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर बताओ। अब देखो अगर आपसे मैं पूछूं कि भैया यहाँ से एक्स प्लस वाई का अगर होल स्क्वायर कर दिया है तो ये मिलेगा x square plus y square, जिसकी वैल्यू सत्रह है, प्लस टू एक्स वाई बराबर पाँच का स्क्वायर पच्चीस हो जाएगा, यानी टू एक्स वाई बराबर आठ, यानी एक्स वाई बराबर हो जाएगा चार। अब एक्स वाई बराबर चार हो गया, आपसे एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर पूछा गया, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक्स प्लस वाई का whole square minus four x y, यही हो जाएगा, ये फार्मूला होता है। एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर पच्चीस माइनस चार गुणे चार सोलह, यानी पच्चीस माइनस सोलह, यानी कि आपका आंसर नौ हो जाएगा। प्रश्न देखिएगा, कहा गया इन ट्रायंगल ए बी सी कोण बी बराबर छाछठ, सी बराबर चौवालीस, A B and A C have been extended, the exterior angle bisector of B and C meet at D, तो बी डी सी निकालना, ध्यान से देखिएगा। त्रिभुज है आपका कोई, ये आपका है ए बी सी, ठीक है, इसको बढ़ाया गया है, उसके एक्सटीरियर बाइसेक्टर खींचे गए हैं कुछ इस प्रकार से, ये डी पे मिलते हैं, इस कोण की वैल्यू पूछी गई है। आपको ये दिया गया छाछठ अंश, ये दिया गया चौवालीस, दोनों मिलकर कितने बनेंगे एक सौ दस, ये बनेगा सत्तर। आपको पता होगा अगर एक्सटीरियर बाइसेक्टर डी पे मिलते हैं तो कोण बी डी सी जो होता है ये कितना होता है, कोण बी डी सी कितना होता है, ninety minus A by two. A की वैल्यू कितनी है सत्तर, सत्तर का आधा पैंतीस, पैंतीस नब्बे में से घटेगा यानी पचपन अंश। ये कैसे आता है ये देख लीजिए। आपको पता है इसका एक्सटीरियर एंगल कितना हो जाएगा, इसका एक्सटीरियर एंगल बी का हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस बी, इसका आधा है यानी ninety minus B by two है, ऐसे ninety minus C by two है, दोनों को जोड़ेंगे तो एक सौ अस्सी minus B by two minus C by two यानी एक सौ अस्सी minus B plus C by two मिलेगा। तीसरा कोण कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ अस्सी minus B plus C by two यानी एक सौ अस्सी एक सौ अस्सी कट जाएगा यानी B plus C by two. B plus C की वैल्यू कितनी होती है एक सौ अस्सी minus A by two, divide करोगे तो हो जाएगा ninety minus A by two, यही फार्मूला बन जाता है बाद में। कहा गया ये successive discount of forty percent and twenty percent has been given on the market price of an article, if net discount on article is nine eight eight then market price आपको निकालना। आपको पता है फोर्टी परसेंट और ट्वेंटी परसेंट का रिजल्टेंट डिस्काउंट क्या होगा, एक्स और वाई का होता है x plus y minus x y by hundred. तो चालीस और बीस का कितना हो जाएगा, चालीस बीस साठ में से कितना घटेगा आठ, यानी कि बावन परसेंट हो जाएगा। और बावन परसेंट आपको दिया गया नौ सौ अट्ठासी, बावन परसेंट नौ सौ अट्ठासी हो गया, तेरह चौको बावन, तेरह सत्ते इक्यानवे, तेरह छक्के अठहत्तर, यानी चार परसेंट बराबर छिहत्तर, एक परसेंट बराबर उन्नीस, यानी कि मार्केट प्राइस हंड्रेड परसेंट बराबर हो जाएगा उन्नीस सौ।
कहा गया simple interest on a sum of money for nine years is equal to forty five percent of principal, rate of interest. नौ साल में पैंतालीस परसेंट मिलता है तो एक साल में कितना मिलेगा, पाँच परसेंट, और एक साल में जो मिलता है उसी को हम बोलते हैं एक साल में मिला ब्याज या रेट ऑफ इंटरेस्ट। कहा गया third side of an isosceles triangle is thirty centimetre less than each of equal sides. ध्यान से देखिएगा, ये इक्वल साइड है ए, ये ए, तो ये जो है ए माइनस थर्टी है, ठीक है। कहा गया कि पेरीमीटर तीन दशमलव छः मीटर है, पेरीमीटर कितना हो जाएगा थ्री ए माइनस थर्टी, और ये कितना दिया गया है आपको तीन दशमलव छः मीटर यानी कि तीन सौ साठ सेंटीमीटर, यानी three A equal to three ninety यानी A equal to one thirty centimetre, right. अब आपसे कहा गया एरिया निकालना है। एरिया निकालने के लिए आपको पता है ये है सौ, ये है एक सौ तीस, यानी कि इसको हम अगर परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे तो ये पैंसठ हो जाएगा, ये पैंसठ है, ये कितना है एक सौ तीस है, यानी कि ये कितना हो जाएगा पैंसठ रूट टू हो जाएगा। सॉरी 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 एक मिनट देखिएगा, ये आपका कितना है पचास, अरे देखिए सौ है तो आधा पचास हो जाएगा, ये एक सौ तीस है तो ये कितना हो जाएगा एक सौ बीस, यानी आपका एरिया हो जाएगा हाफ इंटू आधार सौ इंटू ऊंचाई एक सौ बीस, यानी कि ये हो जाएगा छः हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, छः हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर। समझ आ गया। कहा गया length width and height of a cuboid are twenty eight, eight and four centimetre, twenty eight, four and ten centimetre, then find the length of longest rod that can be put in this cuboid. आपको पता होना चाहिए कि अगर किसी क्यूबॉइड में हमें कोई चीज़ रखनी है लॉन्गेस्ट तो उसकी लंबाई होती है इसकी डायगोनल के बराबर L square plus B square plus H square, right. तो यहाँ पे अट्ठाईस का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर प्लस दस का स्क्वायर, तो दो तो बाहर आ जाएगा, यहाँ पे बचेगा चौदह का स्क्वायर, यहाँ पे बचेगा दो का स्क्वायर, यहाँ पे बचेगा पाँच का स्क्वायर। तो आप सॉल्व कर दिए दो टाइम्स आप चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे और चार दो सौ, दो सौ और पच्चीस दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस का वर्गमूल होता है पंद्रह, यानी पंद्रह दूना तीस सेंटीमीटर आपका आ जाएगा। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। कहा गया प्रोडक्ट की जो प्राइस है वो बीस परसेंट बढ़ा दी गई, यानी कि पहले पाँच थी तो अभी कितनी कर दी गई, छः कर दी गई। तो कहा गया कि कंजम्पशन में कितनी कमी की जाए ताकि एक्सपेंडिचर सेम रहे। अब आप एक चीज़ बताओ, पाँच रुपए की कोई चीज़ मिलती थी, छः अब मिलने लगी, यानी कि अगर हमें उतने ही रुपए में, मान लो हम पाँच और छः का एलसीएम तीस रुपये पहले खर्च करते थे, तो पहले कितने किलोग्राम मिलती होगी, छः किलोग्राम। अभी छः रुपये में कितने किलोग्राम मिलती होगी, छः रुपये के भाव से पाँच किलोग्राम, यानी छः पहले हम खर्च करते थे, अभी पाँच, तो कितने की कमी, एक की, कितने पे, छः पे, यानी एक बट छः परसेंट, यानी सोलह सही दो बटे तीन परसेंट की कमी करेंगे, ठीक है। कहा गया कि एक टेबल है जिसकी एम आर पी चार सौ है, सेलिंग प्राइस क्या होगा अगर दस दस परसेंट के दो सक्सेसिव डिस्काउंट दिए जाए। आपको पता है दस परसेंट और दस परसेंट के सक्सेसिव कितने हो जाएंगे, X plus Y minus X Y by hundred से उन्नीस परसेंट, यानी चार सौ का अगर उन्नीस परसेंट डिस्काउंट दे देंगे तो हमें बेचना कितने में, इक्यासी परसेंट में, यानी चार सौ का इक्यासी परसेंट यानी तीन सौ चौबीस रुपये में हमें बेचना पड़ेगा, ठीक है। चार सौ कितने में, एक मिनट, तीन सौ चौबीस रुपये में हमें बेचना पड़ेगा, ठीक है। ये प्रश्न देखिएगा, कहा कि sine square x minus four sine x plus three zero है तो एक्स की वैल्यू। अब देखो sine square x minus four sine x plus three का अगर हम फैक्टर करें तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर एक्स। अब होता है तीन इक्कम तीन के दो ऐसे फैक्टर जिनको जोड़ने पे चार है तो तीन और एक हो जाएंगे, यानी ये हो जाएगा sine square x minus three sine x minus sine x plus three is equal to zero. तो यहाँ पे साइन एक्स कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे वन, तो ये बच जाएगा sine x minus one into sine x minus three, basically यही बचेगा इज इक्वल टू जीरो। अब अगर दो संख्याओं का गुणनफल जीरो है, इट मीन्स कि संख्याएं अलग अलग जीरो के बराबर, तो ये जीरो के बराबर होगी तो साइन एक्स थ्री और साइन एक्स वन से बड़ा हो नहीं सकता, यानी sine x is equal to one हो गया, यानी एक्स बराबर नाइन्टी डिग्री हमें पता चल गया। ये प्रश्न देख लो, कहा गया average expenditure of a man for three months is R S two four double zero, for next four months is four eight double zero and for remaining five months is three five double zero. If the annual saving of man is three five double zero then what is the monthly income. अब ध्यान से देखिएगा, कहा गया कि पहले तीन महीने तक वो चौबीस सौ रुपये महीने खर्च करता है, राइट। अच्छा, अगले चार महीने के लिए वो अड़तालीस सौ रुपये पर महीने खर्च करता है, राइट। और अगले पाँच महीने के लिए वो पैंतीस सौ रुपये पर महीने खर्च करता है, यानी उसने कुल कितना खर्च किया, तीन महीने चौबीस सौ यानी बहत्तर सौ, चार महीने अड़तालीस सौ यानी कि उन्नीस हज़ार दो सौ मेरे ख्याल से, पाँच महीने एक पैंतीस सौ यानी सत्रह हज़ार पाँच सौ, यानी उसने कुल कितना खर्च किया, पाँच दो सात दो नौ यानी नौ सौ, और ये सात नौ सोलह सात तेईस के तीन हासिल आई तेईस के तीन, अरे देखो सात नौ सोलह सात तेईस के तीन हासिल आई दो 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 चार, यानी कि तैंतालीस हज़ार नौ सौ उसने कुल खर्च किया। और कहा गया कि सेविंग उसकी हो रही है पैंतीस सौ रुपये की, यानी उसने कमाया कितना होगा, चार सात चार डबल जीरो इतना कमाया होगा साल के अंत में। अरे तभी तो इतना तैंतालीस हज़ार नौ सौ खर्च करने के बाद पैंतीस सौ अगर बच जाता है तो आप कहेंगे सैंतालीस हज़ार चार सौ कमाता होगा। अब बारह से डिवाइड कर दो तो एवरेज मंथली इनकम आ जाएगी, तो बारह तिया छत्तीस, ये बचेगा ग्यारह एक सौ चौदह, बारह नौया एक सौ आठ, बारह पंचे जीरो, यानी उनतालीस सौ पचास रुपये पर महीने वो कमाता है, ठीक है, उनतालीस सौ पचास रुपये पर महीने वो कमाता है। कहा गया दो कंसेंट्रिक सर्किल्स हैं, कंसेंट्रिक मतलब जिनका केंद्र इक्वल हो, मतलब सेम हो के, ये देखो कंसेंट्रिक सर्किल हो, एक की रेडियाई स्मॉल आर है, एक की कैपिटल आर है, राइट, ये कैपिटल आर है। कहा गया सम ऑफ रेडियाई यानी आर प्लस आर दो सौ छियासी दिया गया, ठीक है। और कहा गया उनके एरिया का जो डिफरेंस हो पचास हज़ार तीन सौ छत्तीस है। एरिया का डिफरेंस कितना होता है, pi r square minus r square, यानी हम कह सकते हैं pi into r square minus r square को r plus r into r minus r लिख सकते हैं। ये बराबर आपको दिया गया है पचास हज़ार तीन सौ छत्तीस, ठीक है। आपको पता है आर प्लस आर दो सौ छियासी है तो ये नीचे आ जाएगा दो सौ छियासी, ठीक है। और पाई की वैल्यू कितनी होती है बाईस बटे सात, यहाँ पे बाईस बटे सात रख देंगे तो ग्यारह से काट दीजिए, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह से काटेंगे ग्यारह चौवालीस, ये छः तिरसठ, ग्यारह पच्चीस पचपन, आठ तिरासी, ग्यारह सत्तर सतहत्तर, ग्यारह छक्का छाछठ, ठीक है। दो से फिर से काट दीजिए, दो से एक कटेगा दो और ये बाईस, ये आठ हो जाएगा और ये आठ हो जाएगा, काटिए बाईस दूना चौवालीस, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। अब सात से इसको काट, सात का यहाँ गुणा हो जाएगा, पहले दो सौ छियासी से इसको करिए, आठ बार जाएगा ये, आठ छक्के अड़तालीस, आठ अट्ठा चौंसठ और चार आठ दूनी सोलह और छः बाईस, ठीक है, ये आठ बार गया, यानी यहाँ से हमारा आर माइनस आर बराबर आ गया आठ सत्ते छप्पन, ठीक है। अब हमें आर और आर की वैल्यू निकालनी, दोनों को जोड़ेंगे, आधा कर देंगे तो कैपिटल आर की वैल्यू आ जाएगी, यानी कैपिटल आर बराबर कितना हो जाएगा दो सौ छियासी प्लस छप्पन बटे दो, यानी कि दो सौ छियासी प्लस छप्पन कितना हो जाएगा तीन सौ बयालीस, तीन सौ बयालीस बटे दो यानी एक सौ इकहत्तर हो जाएगा। और स्मॉल are कितना हो जाएगा एक सौ इकहत्तर माइनस छप्पन यानी एक सौ पंद्रह। देख लीजिए एक बार तो आपका सही है, ठीक है। अब हम शिफ्ट थ्री के क्वेश्चंस पे आए हैं। पहला प्रश्न टाइम एंड वर्क से हमें मिल रहा है, ठीक है। गर्मी में रिकॉर्ड करना बड़ा मुश्किल होता है। कहा गया ए और बी कोई कार्य दो सही दो बटे पाँच दिन में कर सकते हैं, यानी हमने कहा भैया कि ए और बी मिलके पाँच दूनी दस दो बारह बटे पाँच दिन में कर लेते हैं। बी और सी चार दिन में कर लेते हैं, हमने कहा जी बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं, बी और सी चार दिन में कर लेते हैं। और सी और ए दस, सी और ए कितने दिन में कर लेते हैं, तीन दिन में कर लेते हैं। कहा गया अगर वो एक साथ कार्य करें तीनों तो कितने दिन में, बारह चार और तीन का एलसीएम हो गया बारह, यानी ये भाई साहब एक दिन में करते होंगे पाँच यूनिट, ये करते होंगे तीन यूनिट, ये करते होंगे चार यूनिट। जोड़ेंगे तो भाई A A two A, B B two B, C C two C, यानी two times of A plus B plus C कितना आ जाएगा मेरे भाई, पाँच तीन आठ चार बारह, यानी A plus B plus C कितना आ जाएगा छः। A plus B plus C एक दिन में छः करेंगे, बारह करने के लिए दो दिन की आवश्यकता होगी, राइट। कहा गया बीस परसेंट और तीस परसेंट का सक्सेसिव डिस्काउंट, बीस और तीस का रिजल्ट कितना हो जाएगा बीस प्लस तीस माइनस छः, यानी कि चौवालीस परसेंट। चौवालीस परसेंट अगर हम डिस्काउंट के साथ बेचते हैं तो पाँच सौ पचास की बिकती है। चौवालीस परसेंट डिस्काउंट देने का मतलब हम छप्पन की बेच रहे हैं, छप्पन में बराबर पाँच सौ पचास है, तो आपको मार्केट प्राइस यहाँ पे पाँच सौ साठ कर लीजिएगा, ठीक है। अगर बीस और तीस परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हैं तो इसका मतलब हो गया हम कितने परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हैं, चौवालीस परसेंट का। या आप ऐसे कह सकते हैं कि बीस परसेंट का डिस्काउंट सौ की अगर वस्तु रही होगी तो अस्सी में बिकी होगी, और फिर तीस परसेंट का डिस्काउंट देंगे यानी चौबीस कम यानी छप्पन की बिक रही है, और ये छप्पन बराबर पाँच सौ साठ है यानी एक बराबर दस, तो मार्केट प्राइस कितना हो जाएगा एक हज़ार। यहाँ पे पाँच सौ पचास की जगह पाँच सौ साठ कर लीजिएगा। हालांकि पाँच सौ पचास भी गलत नहीं है, लेकिन मेरे कहने का मतलब वहाँ पे डाटा कुछ इस प्रकार से रहा होगा जो कट जाए। अगर two medians of a triangle are perpendicular to each other, अच्छा प्रश्न है, whose length is thirteen centimetre nine centimetre respectively, find the area of the triangle. ध्यान से देखिएगा, ये आपको कोई क्या है ट्रायंगल है, इसकी दो मीडियन से हम मान लेते हैं एक मीडियन ये है और एक मीडियन, एक मिनट ऐसा ना मानिए, एक मीडियन ये है मान लीजिए, ठीक है, और एक मीडियन कुछ आपकी इस प्रकार से है, हम्म हम्म ये है, ठीक है, हालांकि ये 90 डिग्री करते ये है, ठीक है, मान लीजिए एक मीडियन ये है, एक मीडियन है। अब आपको पता है मीडियन किस पॉइंट, जिस पॉइंट पे काटते हैं उसको क्या बोलते हैं, मीडियन जिस पॉइंट पे काटते हैं उसको क्या बोलते हैं, केंद्रक बोलते हैं। और केंद्रक आपको पता होगा दो अनुपात एक के अनुपात में डिवाइड करता है। हम मान लेते हैं ये नौ वाली मीडियन है और ये तेरह वाली मीडियन है, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए, आप एक चीज़ बताइए, अगर मैं इस ट्रायंगल में आऊँ, इस वाले ट्रायंगल में आपको पता है कि ये केंद्रक है, केंद्रक आपको पता है मीडियन को नौ ओ दो अनुपात एक के अनुपात में डिवाइड करेगा, पूरी माध्यिका की लंबाई नौ है, तो ये जो लंबाई है उसकी मतलब जो ऊंचाई है उसकी लंबाई कितनी हो जाएगी, यानी इस वाली भुजा की ऊंचाई कितनी हो जाएगी छः, पूरा नौ दो अनुपात एक में डिवाइड होगा छः। और ये आधार भी एक मीडियन है जो कि दिया गया तेरह, यानी ये दिया गया तेरह। तो आप इस वाले ट्रायंगल का एरिया आराम से निकाल सकते हैं। कौन से वाले का, देखिएगा इस वाले का, इसका आधार भी पता है और ऊंचाई भी। तो यहाँ से हमारा इसका एरिया हो जाएगा हाफ इंटू आधार, आधार है तेरह और गुणे ऊंचाई है छः। और आपको पता है कोई मीडियन जो होती है वो त्रिभुज को दो बराबर भागों में बांटती है, यानी इतना एरिया जितना इसका है उतना ही इसका भी होगा, यानी इसका एरिया और इसका एरिया ऊपर वाले भाग का दोनों का बराबर होगा, यानी पूरे ट्रायंगल का एरिया इसका दो गुना होगा, तो दो दो कट गया, यानी तेरह छक्के अठहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर आपका एरिया आ गया। समझ आ गया? अच्छा प्रश्न था। कहा गया average of squares of four consecutive even numbers is 126, what will be average of eight times the largest number and five times the smallest number. कहा गया कि चार कॉन्जिक्यूटिव जो हैं इवन नंबर्स जो हैं उनका एवरेज जो है वो 126 है। हम मान लेते हैं पहली संख्या a two a minus two है, sorry two a minus four मान ले रहे हैं, टू ए माइनस फोर है, टू ए माइनस टू है और टू ए है और टू ए प्लस टू है, ठीक है। अब अगर आपको इनका एवरेज निकालना है, इनके स्क्वायर्स का एवरेज निकालना है, तो वन बाई फोर से पहले तो डिवाइड करना पड़ेगा, हाँ सॉरी वन बाई फोर से डिवाइड करेंगे और सबका स्क्वायर कर देंगे, यही तो हो रहा है, और जोड़ देंगे, यही एवरेज हो जाएगा। अब आपको पता है सब में दो का स्क्वायर कॉमन आ रहा है तो चार कट जाएगा, यानी यहाँ पे बचेगा ए माइनस टू का स्क्वायर, यहाँ पे बचेगा ए माइनस वन का स्क्वायर, यहाँ पे बचेगा ए का स्क्वायर, यहाँ पे ए प्लस वन का स्क्वायर बचेगा, ठीक है। अब आप देखिए ए माइनस वन का square plus a square, a plus one का स्क्वायर, यानी कि ये कितना हो जाएगा, पहले सबको खोल दो तो हो जाएगा a square plus four minus four a और प्लस ए प्लस वन का स्क्वायर ए माइनस वन का स्क्वायर, ये हो जाएगा two a square plus two और प्लस ए स्क्वायर, यही बच रहा है, यानी a square plus a square plus two a square, ये कितना हो जाएगा, यहाँ पे देखिए a square plus a square plus two a square यानी फोर ए स्क्वायर और माइनस फोर ए तो ये इतना ही रहेगा और प्लस सिक्स ये बराबर आपको दिया गया कितना एक सौ छब्बीस, यानी आप कह सकते हैं कि ये छः इधर आ जाएगा, मतलब एक सौ छब्बीस इधर आ जाएगा, तो मैं मिटा रहा हूँ थोड़ा सा, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मिटा रहा हूँ, आपको नहीं मिटा रहा हूँ, आपको तो बना रहा हूँ, है ना, तो कई बार आप लोग हंसी हंसी में बोल देते हो कुछ भी। ये देखो एक सौ छब्बीस को मैं इस साइड ला रहा हूँ, किस साइड, लेफ्ट साइड, तो हो जाएगा four a square minus four a minus एक सौ बीस इज इक्वल टू जीरो, चार से डिवाइड कर दो यानी a square minus a minus तीस बराबर जीरो, यानी ए बराबर यहाँ से हमें मिल जाएगा छः। देखो ए बराबर छः रखो, छत्तीस माइनस छः माइनस तीस, यानी कि ए बराबर छः मिल गया। तो आपसे कहा गया आपने सबसे बड़ी संख्या कितनी मानी थी टू ए प्लस टू, और सबसे छोटी संख्या कितनी मानी थी टू ए माइनस फोर, ठीक है। तो आपसे कहा गया कि आठ गुना सबसे बड़ी वाली संख्या, सबसे बड़ी वाली संख्या कितनी है, छः दूनी बारह, दो चौदह, चौदह के छः गुने, देखिए सॉरी चौदह के average of eight times of largest number, यानी कि चौदह के आठ गुने, और सबसे छोटी के पाँच गुने, यानी पाँच दूनी दस में से चार घटेगा छः, छः के सॉरी छः दूनी बारह माइनस चार आठ, आठ के पाँच गुने चालीस। अरे देखो सबसे छोटी संख्या है टू ए माइनस फोर, सबसे बड़ी संख्या है टू ए प्लस टू। आपको पता है कि सबसे बड़ी वाली के आठ गुने यानी टू ए प्लस टू का आठ गुना, यानी कि कितना हो जाएगा टू ए प्लस टू, दो छः दूनी बारह दो चौदह, चौदह का आठ गुना एक सौ बारह। और आपको पता है टू ए माइनस फोर यानी सबसे छोटी वाली का पाँच गुना, यानी कि ये कितना हो जाएगा टू ए माइनस फोर कितना हो जाएगा बारह माइनस चार आठ, आठ का पाँच गुना चालीस। इसका एवरेज निकालना है तो चालीस और चौदह एक सौ बारह, चालीस और एक सौ बारह, एक सौ बावन का एवरेज कितना हो जाएगा छिहत्तर। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ध्यान से देखिए, ठीक है, समझ आ गया। चालीस और चौदह अट्ठे एक सौ बारह का एवरेज कितना हो जाएगा एक सौ बावन बटे दो यानी छिहत्तर। कहा गया चार हज़ार रुपये है, तीन साल में पाँच हज़ार आठ हो जाता है, एक्स परसेंट ब्याज मिलता है। तो कहा गया सेम टाइम में x plus two point six percent पे कितना हो जाएगा। अब देखिएगा चार हज़ार रुपये तीन साल में पाँच हज़ार आठ होता है, यानी कि कितना ब्याज मिलता है एक हज़ार आठ रुपये का, कितने पे चार पे, परसेंट निकाल लो तो चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, दो सौ बावन, ठीक है, ये आपका चालीस यानी पच्चीस दशमलव दो परसेंट मिलेगा। अरे देखो एक हज़ार आठ बटे चार हज़ार गुणे सौ करेंगे तो एक एक हज़ार आठ बटे चालीस बचेगा, यानी पच्चीस रुपये बीस पैसे एक साल का ब्याज मिल रहा है। वो पच्चीस दशमलव दो परसेंट तीन साल का ब्याज मिल रहा है। पच्चीस दशमलव दो परसेंट कितने साल में मिल रहा है, तीन साल में। हमने कहा एक हज़ार आठ रुपये ब्याज मिल रहा है तीन साल में, यानी कि पच्चीस दशमलव दो परसेंट मिल रहा है, यानी एक साल में कितना मिलेगा मेरे भाई आठ दशमलव चार परसेंट, तीन अट्ठे चौबीस, आठ दशमलव चार परसेंट। अगर आठ दशमलव चार परसेंट पहले मिल रहा था, यानी एक्स, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई आठ दशमलव चार, क्योंकि rate of interest x percent दिया गया था। आपने कहा तीन साल में पच्चीस दशमलव दो परसेंट, यानी एक साल में आठ दशमलव चार, और एक साल में जो ब्याज मिलता है उसी को रेट ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं, यानी एक्स बराबर आठ दशमलव चार आ गया। आप कहा कि हमें आठ दशमलव चार प्लस दो दशमलव छः पे देना है, यानी हमें ग्यारह परसेंट पे देना है। तो तीन साल में कितना मिलेगा तैंतीस परसेंट, चार हज़ार का तैंतीस परसेंट कितना हो जाएगा तेरह सौ बीस रुपये। तो तेरह सौ बीस रुपये ब्याज मिलेगा, आपका आंसर हो जाना चाहिए। या ये बात ही छोड़ो, आपको पता है कि ये आपको तीन साल में ब्याज कितना मिल रहा है एक हज़ार आठ रुपये, ठीक है। अब आपको ध्यान देना है कि अगर टू पॉइंट सिक्स परसेंट एक साल में मिलेगा, तीन साल में सात दशमलव आठ परसेंट मिलेगा। चार हज़ार का सात दशमलव आठ परसेंट कितना हो जाएगा चालीस गुणे सात दशमलव आठ, यानी चार गुणे अठहत्तर, तो चार अट्ठे बत्तीस, चार सत्ते अट्ठाईस और तीन इकतीस, यानी कि कितना मिल जाएगा तीन सौ बारह और मिल जाएगा। यानी आपको टोटल कितना मिलेगा एक हज़ार आठ प्लस तीन सौ बारह, यानी कि तेरह सौ बीस रुपये मिल जाएगा। तो ऐसे भी कर सकते थे, एक्स की वैल्यू निकालने की ज़रूरत ही नहीं थी। कहा गया y बराबर टेन पैंतीस हो तो टू टेन पचपन प्लस कॉट पचपन की वैल्यू बतानी। अब देखो y बराबर टेन पैंतीस, तो हम कह सकते हैं टेन पैंतीस को क्या लिख सकते हैं टेन नाइन्टी माइनस पचपन लिख सकते हैं, ये बराबर दिया गया y। टेन नाइन्टी माइनस पचपन कितना हो जाएगा कॉट पचपन, यानी कॉट पचपन बराबर y है। अब कॉट पचपन बराबर y है तो टू टेन पचपन, two into one upon cot पचपन यानी two upon y plus cot पचपन की वैल्यू y है, यानी आप कहेंगे two plus y square by y आपका आंसर हो जाएगा, राइट।
देखो अगर ऐसा प्रश्न दिया जाए tan square x minus three tan x plus two is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू फाइंड करना है, तो आप या तो क्वाड्रेटिक सॉल्व कर लो या फिर आप एक्स बराबर टेन एक्स बराबर एक रखो तो एक माइनस तीन प्लस दो यानी एक दो तीन माइनस तीन जीरो हो जाएगा, यानी हमारा टेन एक्स बराबर आ जाएगा वन। और टेन एक्स वन कब होता है, जब एक्स बराबर फोर्टी फाइव डिग्री हो, जीरो नाइन्टी के बीच में अक्सर पुट करते हैं, ठीक है। क्योंकि sum of speed of two boys is ninety one kilometre per hour, यानी कि पहला बॉय जो है और दूसरा बॉय का जो स्पीड का रेशियो सम है वो कितना है, इक्यानवे। क्योंकि each of them covered a distance of seventy eight kilometre, if total time taken by them is three hours thirty minute then find the speed of faster boy. देखो हमसे कहा गया कि पहले बॉय की स्पीड बी वन अगर माने, दूसरे की बी वन ओ सॉरी दूसरे की बी टू माने, तो B one plus B two ninety one दिया गया। तो क्या अठहत्तर किलोमीटर बी वन ने तय किया और अठहत्तर किलोमीटर बी टू ने तय किया, ठीक है। और टोटल टाइम कितना लगा मेरे भाई, टोटल टाइम लगा तीन घंटे तीस मिनट, नहीं सात बटे दो घंटे का, राइट। तो आपसे फास्टर बॉय की स्पीड बतानी है। अब देखो सॉल्व कर लो, सॉल्व करोगे तो पहले देखो, पहले मैं पानी पी ले रहा हूँ। आप अठहत्तर बटे बी वन प्लस अठहत्तर बटे बी टू में अठहत्तर कॉमन ले लो, करो। देखो अगर मैं यहाँ अठहत्तर कॉमन ले ले रहा हूँ, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, अठहत्तर कॉमन ले रहा हूँ तो ये हो जाएगा B one plus B two by B one B two, यानी इक्यानबे बटे बी वन बी टू बराबर सात बटे दो, यानी यहाँ से बी वन बी टू बराबर हो जाएगा, हो जाएगा सात से तेरह, यानी अठहत्तर गुणे छब्बीस, यही हो जाएगा अठहत्तर गुणे छब्बीस। अब हमें ध्यान से देखना है एक चीज़ कि अठहत्तर गुणे छब्बीस हो जाएगा, एक मिनट देख लेते हैं, ये सात बटे दो है तो ये हो जाएगा अठहत्तर, B one plus B two upon B one B two, यानी कि अठहत्तर और बटे तेरह अठहत्तर हो जाएगा छः, ठीक है। अब देखो यहाँ से ये बी वन बी टू बराबर आ गया अठहत्तर गुणे छब्बीस। अब आप एक काम करिए, अगर हम यहाँ से कुछ कॉमन लें, देखो इसको हम लिख सकते हैं अठहत्तर गुणे छब्बीस को उनतालीस गुणे दो गुणे छब्बीस, यानी उनतालीस गुणे बावन लिख सकते हैं। अब आप देखिए बी वन बी टू बराबर आ गया आपका, एक मिनट, बी वन बी टू बराबर उनतालीस गुणे बावन, यानी हम कह सकते हैं बी वन बराबर उनतालीस, बी टू बराबर बावन, बी वन बराबर उनतालीस, बी टू बराबर बावन अगर हम पुट कर दें तो ये भी सेटिस्फाई, ये और ये भी सेटिस्फाई। अब आप यहाँ पे चेक कर लीजिए कि बी वन बटे बी टू यानी अठहत्तर को अगर उनतालीस से जाएंगे तो दो घंटे, अठहत्तर को बावन से जाएंगे तो कितना बचेगा, छः बटे चार घंटे, यानी तीन बटे दो घंटे, यानी आपका टोटल सात बटे दो घंटे का समय लगेगा। हमने क्या कहा, अठहत्तर को हमने लिख लिया उनतालीस गुणे दो और छब्बीस ऑलरेडी है तो उनतालीस गुणे दो गुणे छब्बीस बावन, यानी बी वन उनतालीस आ गया, बी टू बावन आ गया। अब बी वन बी टू की स्पीड आ गई, तो आपसे कहा गया find the speed of faster boy, यानी कि आपको बावन बताना था फास्टर वाले की स्पीड। आपने क्या किया समझ में आया? देखो आपने कहा कि भैया B one B two speed है तो B one plus B two इक्यानवे दिया गया, अठहत्तर को बी वन अठहत्तर को बी टू जाएगा, टोटल समय सात बटे दो। हमने यहाँ अठहत्तर कॉमन ले लिया तो one upon B one plus one upon B two यानी B one plus B two upon B one B two, B one plus B two हमें इक्यानवे पता हमने रख दिया, ये बटे बी वन बी टू बराबर सात बटे दो। हमने सॉल्व किया तो बी वन बी टू बराबर आ गया अठहत्तर गुणे छब्बीस, अठहत्तर को हमने लिख लिया उनतालीस गुणे दो गुणे छब्बीस, तो उनतालीस गुणे दो गुणे छब्बीस कितना हो गया बावन, यानी बी वन बी टू बराबर उनतालीस गुणे बावन, यानी बी वन हो गया उनतालीस, बी टू बराबर हो गया बावन। तो आप यहाँ पे पुट करके देख सकते हैं बत्तीस उनतालीस और बावन इक्यानवे, यानी कि पहले की स्पीड उनतालीस दूसरे की बावन। कहा गया कि in school thirty five percent students are girls and rest are boys, thirty five percent girls और पैंसठ परसेंट बॉयज़ हैं, राइट। कहा गया if seventy five percent of boys, seventy five percent मतलब तीन बटे चार हिस्सा बॉयज़ का, और पचासी परसेंट ऑफ गर्ल्स यानी कि सत्रह बटे बीस हिस्सा गर्ल्स का, ठीक है, पास कर लेते हैं एग्जाम, ठीक है, और टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स अट्ठाईस सौ हों, तो आपको निकालना है total percentage of passed student निकालना। आप सबसे पहले देखो अट्ठाईस सौ स्टूडेंट है, इसका पैंतीस परसेंट कितना हो जाएगा, आप कहेंगे अट्ठाईस गुणे पैंतीस क्या है, अट्ठाईस गुणे पैंतीस क्या है, ये गर्ल्स हैं, और अट्ठाईस गुणे पचपन कौन है, अट्ठाईस गुणे पैंसठ कौन है, बॉयज़ है, राइट। अब आपसे कहा गया कि देखिए पचहत्तर परसेंट बॉयज़, पचहत्तर परसेंट बॉयज़ कहने का मतलब तीन बटे चार, यानी अट्ठाईस गुणे पैंसठ का तीन बटे चार पास हो जाते हैं, यानी चार से कर देना सात, यानी पैंसठ गुणे इक्कीस पास हो जाते हैं। और इधर कहा गया इनका पचासी परसेंट यानी अट्ठाईस गुणे पैंतीस और गुणे पचासी परसेंट कितना हो जाएगा, पचासी बटे सत्रह बटे बीस, यही तो हो जाएगा, यानी पाँच चौको बीस, पाँच सत्ते पैंतीस, चार सत्ते अट्ठाईस, यानी उनचास गुणे सत्रह, इतने पास हो जाते हैं टोटल। तो आपको टोटल पासिंग परसेंटेज निकालना है, तो आप कहेंगे इक्कीस गुणे पैंसठ, बीस गुणे पैंसठ होता है तेरह सौ, इक्कीस गुणे पैंसठ कितना हो जाएगा तेरह सौ पैंसठ इधर, और उनचास गुणे सत्रह, सत्रह गुणे पचास होता है कितना आठ सौ पचास, आठ सौ पचास में से घटेगा तो ये आठ सौ तैंतीस हो जाएगा। ये टोटल पास कितने हुए तेरह आठ इक्कीस, इक्कीस सौ, ये छः तीन नौ अट्ठानवे, इक्कीस सौ अट्ठानवे पास हुए हैं। तो आपको परसेंटेज में बताना है तो इक्कीस सौ अट्ठानवे बटे अट्ठाईस करके सॉल्व कर लीजिएगा, राइट। या आप इसको और आसानी से कर सकते हैं, पैंतीस परसेंट गर्ल्स, इसका पचासी परसेंट यानी पैंतीस का पचासी हो जाएगा, पैंतीस गुणे पचासी बटे सौ, इतने इधर पास हो गए, और प्लस पचहत्तर परसेंट बॉयज़, पचहत्तर परसेंट पैंसठ परसेंट सॉरी पैंसठ परसेंट बॉयज़ थे उसका पचहत्तर परसेंट यानी पैंसठ गुणे पचहत्तर बटे सौ, इतना बॉयज़ पास हो गए। ये टोटल आप सॉल्व कर लीजिएगा कितने परसेंट लोग पास होते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया tan theta plus cot theta four हो तो आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। देखिएगा tan theta plus cot theta four दिया गया तो tan square theta plus cot square theta कितना हो जाएगा, इसका स्क्वायर करिए तो ये tan square theta plus cot square theta, tan square theta plus cot square theta और plus two tan theta cot theta यानी कि plus two is equal to sixteen, यानी इसकी वैल्यू हो गई चौदह, राइट। अच्छा, इसको अगर हम सॉल्व करें तो ये दिया गया है sine theta by cos theta plus cos theta by sine theta is equal to four, right. यानी हम कह सकते हैं sine square theta plus cos square theta one upon sine theta cos theta is equal to four, या हम कह सकते हैं sec theta cosec theta is equal to four, यही तो कह सकते हैं। Sec theta cosec theta is equal to four. अरे tan theta plus cot theta क्या हो जाएगा, सेक थीटा कॉसेक थीटा। आप देखिए साइन थीटा बटे cos theta plus cos theta बटे साइन थीटा, यहाँ ऊपर वन हो गया, नीचे कॉस थीटा साइन थीटा, ये बराबर फोर आ गया। तो आप कहेंगे sec theta cosec theta four. अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, यानी ये हो गया थ्री टाइम्स ऑफ जो हमें निकालना है उसमें आइए, three times of tan square theta plus cot square theta, यानी कि three times of fourteen divided by two cosec square theta sec square theta, यानी टू इंटू फोर का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस फोर, यानी चौदह तिया बयालीस बटे बत्तीस माइनस चार अट्ठाईस, ठीक है, यानी कि चौदह दूना अट्ठाईस, चौदह तिया बयालीस, यानी आपका आंसर तीन बटे दो हो गया। कहा गया if the total sum of three numbers ग्यारह पचपन, these numbers are in the ratio of this one, तो आपको सबसे बड़ी सबसे छोटी के बीच का डिफरेंस निकालना है। आपको पता है सबसे बड़ी इक्कीस, सबसे छोटी बारह, डिफरेंस निकालो आउट ऑफ ग्यारह बार इक्कीस और ये बारह अठारह तीस, यानी कि नौ बटे इक्यावन हो जाएगा डिफरेंस, यानी हम कह सकते हैं तीन बटे सत्रह डिफरेंस हो जाएगा। कितने का, ग्यारह सौ पचपन का। तो सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, सत्रह सत्ते सत्रह छक्के एक सौ दो, और ये हो जाएगा तेरह एक सौ पैंतीस, सत्रह छक्के एक सौ दो, तेरह एक सौ पैंतीस ये हो जाएगा। एक बार जोड़ लीजिए, ये उनतालीस अट्ठारह तेईस और ये इक्कीस दो तेईस, दस तैंतीस, आठ इकतालीस, दस इक्यावन, डिफरेंस आया नौ बटे इक्यावन, मतलब नौ का डिफरेंस आया नौ बटे इक्यावन हो गया, यानी तीन बटे सत्रह, सत्रह से काटेंगे सत्रह छक्के एक सौ दो, हासिल है तेरह एक सौ पैंतीस और सत्रह सत्ते एक सौ सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, यहाँ पे ग्यारह सौ छप्पन कर लीजिएगा, ठीक है, ग्यारह सौ छप्पन कर लीजिए, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, यानी डिफरेंस हो जाएगा तीन गुणे अड़सठ का अप्रॉक्स, तीन अट्ठे चौबीस, तीन छः अट्ठारह दो बीस, यानी दो सौ चार के अराउंड का डिफरेंस हो जाएगा। आपको पता है कि इक्कीस बारह और अट्ठारह तीनों का योग कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, आठ दो दस एक ग्यारह, एक एक दो एक तीन दो पाँच, यानी इक्यावन टोटल बराबर दिया गया ग्यारह सौ पचपन। आप डिवाइड करेंगे तो इक्यावन दूना एक सौ दो है ना, इक्यावन दूना एक सौ दो, ये तेरह एक सौ पैंतीस बचेगा, है ना, और ये आपका कुछ ऐसे देखो इक्यावन बराबर एक ग्यारह सौ पचपन। अब डिफरेंस कितना निकालना है, इक्कीस और बारह का, यानी कि नौ को। अगर इक्यावन बराबर एक सौ पचपन है तो नौ बराबर कितना हो जाएगा, नौ बटे इक्यावन गुणे ग्यारह सौ पचपन, यही हो जाएगा। तीन से काटेंगे तीन, ये कटेगा सत्रह, सत्रह छक्के एक सौ दो, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस होता है, हाँ ठीक, यानी कि लगभग अड़सठ, अड़सठ तिया दो सौ चार। आपको कॉन्सेप्ट समझ आ गया, कोई कैलकुलेशन में कोई गल-, गलती भी होगी तो देख लीजिएगा। कहा गया किसी वस्तु को बाईस पाँच सौ का खरीदा जाता है, हज़ार मरम्मत पे खर्च किया जाता है, आठ सौ हायर करने पे, अगर बीस परसेंट प्रॉफिट लेना कितने में बिकेगी, बाईस हज़ार पाँच सौ की खरीदी, एक हज़ार मरम्मत यानी तेईस हज़ार पाँच सौ हो गया, और आठ सौ रुपया हायर करने में, तेईस पाँच सौ और आठ सौ यानी कि चौबीस तीन सौ, तेईस पाँच सौ और आठ सौ यानी कि चौबीस तीन सौ, चौबीस तीन सौ का बीस परसेंट प्रॉफिट लेना है, बीस परसेंट कितना हो जाएगा, चार सौ छियासी का प्रॉफिट, अड़तालीस सौ साठ का प्रॉफिट, ठीक है। बीस परसेंट मतलब एक बटे पाँच हिस्से का। अब अड़तालीस सौ साठ का अगर प्रॉफिट लेना है मेरे भाई तो आप क्या करेंगे, आप सीधे सीधे तो चार सौ छियासी, एक मिनट, हाँ ठीक है, अब इसमें जोड़ दीजिए, यानी कितने में बेचना पड़ेगा, चौबीस चार अट्ठाईस एक उनतीस, यानी उनतीस हज़ार एक सौ साठ रुपये का बिकेगा। अरे आठ तीन ग्यारह, ये हो गया चार चार आठ एक नौ, उनतीस हज़ार एक सौ साठ का बेचना पड़ेगा। ये प्रश्न देखिएगा, कहा गया ट्रायंगल आर एस टी है जिसके तीन मेडियंस आर ए एस बी और एस टी सी हैं, यानी आर एस टी है, पहली मीडियन ये आर ए है, दूसरी एस बी है, तीसरी T C, R A S B और टी सी, ठीक है। कहा गया कि quadrilateral S B O C की, ये ओ पे काटते हैं, एस बी ओ सी, यानी ये, ये कौन सा क्वाड्रिलेटरल है, एस बी ओ सी, ये प्रश्न में गलती है, कुछ एस बी ओ सी नहीं होगा, देख लीजिएगा ये प्रश्न क्या था, ठीक है। ये प्रश्न सही मिलेगा तभी करवा दूंगा, अगली शिफ्ट का जब होगा तो ये प्रश्न मैं सही करके करवा दूंगा। कहा गया कि area of an equilateral right angle triangle is छः सौ छिहत्तर, हाइपोटेन्यूज की वैल्यू बतानी। इक्विलेटरल राइट एंगल ट्रायंगल कहने का मतलब होता है कि इसकी दो भुजाएं बराबर हैं, यानी ए ए और ये आइसोसेलेस यहाँ पे होना चाहिए, आइसोसेलेस राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। ये ए ए है, ये रूट टू ये हो जाएगा। आपसे कहा गया कि इसका एरिया जो है छः सौ छिहत्तर, यानी half into A into A बराबर छः सौ छिहत्तर दिया गया, ठीक है। हाइपोटेन्यूज यानी रूट टू ए निकालना है, दो से काट देंगे, दो से काटेंगे दो तिया छः, तीन सौ अड़तीस आ जाएगा मेरे हिसाब से, तीन सौ अड़तीस हो जाएगा, यानी ए बराबर हो जाएगा तेरह रूट दो। अब ए बराबर तेरह रूट दो तो हाइपोटेन्यूज हो जाएगा छब्बीस, यानी एच बराबर हो जाएगा छब्बीस, ठीक है। कहा गया the radii of two circles are 17 and 15 centimetre, what will be radius of large circle formed by combining them. देखो एक ये है और एक ये है, ठीक है, ये दोनों सर्किल है। अब कहा गया उस सर्किल की रेडियस क्या होगी जो इन दोनों को कंबाइन करता है। अब अगर कंबाइन करेगा तो आपको पता है कि इस ये अगर ऐसे कोई सर्किल ड्रा करना है इस तरह से, तो आपको पता है कि जो इसका डायमीटर होगा वो इन दोनों के डायमीटर के सम के बराबर होगा, यानी कि डायमीटर उसका कितना हो जाएगा, या हम कहें रेडियस जो उसकी होगी, देखो उसका डायमीटर टू आर हो जाएगा और इनका इसका डायमीटर कितना है सत्रह और पंद्रह बत्तीस, इसकी रेडियाई सत्रह है तो इसका डायमीटर चौंतीस, इसका पंद्रह है तो पंद्रह दूना तीस, यानी चौंसठ टोटल हो जाएगा, यानी कि रेडियस बराबर हो जाएगी बत्तीस, अगर ऐसे पूछा गया तो, ठीक है। अदरवाइज कैसे पूछा गया कंबाइनिंग देम, या अगर ऐसा पूछा गया कि कंबाइन करके मान लो ये तार के रूप में बने हैं तो पहले का टू पाई आर हो जाएगा, दूसरे का टू पाई कैपिटल आर हो जाएगा और ये बराबर बनेगा तीसरा टू पाई आर डैश. तो अगर ऐसे पूछा जाएगा तो भी आपको ध्यान रखना two pi two pi two pi cancel हो जाएगा, यानी तीसरे की त्रिज्या बराबर हो जाएगी दोनों की त्रिज्याओं का योग, तीनों की त्रिज्याओं सत्रह पंद्रह बत्तीस हो जाएगा, ऐसे भी अगर आपसे पूछा जाए तो। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया x power four plus sixteen by x power four is equal to two seven one two one seven, तो आपको x plus two by x की वैल्यू निकालनी है। ध्यान से देखिएगा, आपको पता है ये लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, राइट, ये लिखा हुआ है फोर बाई एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, यानी A square plus B square तो आपके पास है। अगर हम टू ए बी यानी two into x square into four by x square निकाल लें, मतलब इसमें दोनों पक्षों में जोड़ दें तो ये किसी का स्क्वायर बन जाएगा। यानी हमने जोड़ना कितना है, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट गया, यानी आठ इधर जोड़ देना है, तो ये बराबर हो जाएगा सत्ताईस दो सौ सत्रह प्लस आठ यानी सत्ताईस दो सौ पच्चीस, और सत्ताईस दो सौ पच्चीस एक सौ पैंसठ का वर्गमूल है, मतलब एक सौ पैंसठ का वर्ग है, यानी हमारा यहाँ से x square plus four by x square बराबर आ जाएगा एक सौ पैंसठ। अब फिर देखिए अगर हम यहाँ पे देखो इसको हम लिखें एक्स का स्क्वायर प्लस ये लिखा हुआ टू बाई एक्स का होल स्क्वायर, तो A square plus B square plus two A B यानी two into x into two by x, ये बराबर हो जाएगा। इतने इधर कितना जोड़ा चार, तो इधर भी जुड़ेगा चार यानी एक सौ उनहत्तर, यानी यहाँ से हमारा x plus two by x का होल स्क्वायर बराबर एक सौ उनहत्तर यानी x plus two by x बराबर तेरह हो जाएगा, ठीक है। कहा कि ये circle is inscribed in a square, यानी कि एक स्क्वायर है जिसके अंदर एक सर्किल ड्रा किया गया है, ठीक है, ये आपका स्क्वायर है जो ड्रा किया गया है। कहा कि area of square is 196 point by eleven, यानी कि इसका एरिया 196.11 है, तो रेडियस निकालनी है। ध्यान से देखिएगा, आपको पता है एरिया कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर ये बराबर हो गया एक सौ छियानवे बट्टे ग्यारह, यानी ए बराबर हो जाएगा चौदह बट्टे रूट ग्यारह, ये तो हो जाएगा। और इसकी साइड अगर चौदह बट्टे रूट ग्यारह है तो आपको पता है ये जो साइड होगी इसकी वो टू रेडियस के बराबर होगी, यानी वृत्त के डायमीटर के बराबर होगी, यानी ये टू आ रहा है, यहाँ से आर बराबर आ गया सात बट्टे रूट ग्यारह, बात खत्म हो गई, ठीक है। कहा कि x minus one by two x is equal to four, तो इसकी वैल्यू निकालनी। अब दो से गुणा कर दो, यानी ये two x minus one by x बराबर आठ दिया गया है, ठीक है। अब अगर क्यूब कर दोगे तो ये मिलेगा आठ x cube minus one upon x cube minus three a b, यानी minus three into two x into one by x, यानी कि two into two x minus one by x, यानी एट बराबर पाँच सौ बारह, यानी इसको इधर भेज देंगे तो अड़तालीस इधर आ जाएगा, यानी ये हो जाएगा पाँच सौ साठ, यानी कि x eight x cube minus one upon x cube बराबर हो गया पाँच सौ साठ। अगला प्रश्न देखिएगा और ये शायद अंतिम प्रश्न होगा। कहा eight a cube plus b cube बराबर चौदह, टू ए प्लस बी बराबर आठ, तो सोलह a power four plus b power four निकालना है। अगर eight a cube plus b cube को हम फार्मूले पे तोड़ें तो ये हो जाएगा टू ए प्लस बी जिसकी वैल्यू आठ दी गई है into two a plus b का होल स्क्वायर यानी चौंसठ minus three times of two a into b यानी कि सिक्स ए बी, यही होता है, three times of two a into b ये हो जाता है। और ये बराबर आपको दिया गया चौदह, ठीक है, चौदह इधर आएगा तो ये आपका हो जाएगा सात बटे चार, चौदह बटे आठ मतलब सात बटे चार हो जाता है। यानी यहाँ से हमारा six a b is equal to आ जाएगा चौंसठ चौको दो सौ छप्पन माइनस यानी चौंसठ माइनस सात बटे चार, चौंसठ चौको दो सौ छप्पन में से सात घटेगा दो सौ उनचास बटे चार मिलेगा, यानी हमारा ए बी बराबर हो जाएगा तीन से काट देंगे तीन दूनी छः, तीन से कटेगा तीन अट्ठे चौबीस तिरासी, ये हो जाएगा ए बी बराबर तिरासी बटे आठ, ठीक है। अब हम अगर यहाँ से देखिए टू ए प्लस बी हमें आठ पता है, स्क्वायर कर देंगे तो ये मिल जाएगा four a square plus b square, यानी four a square plus b square और plus two times of two a into b, यानी कि two times of two a into b यानी फोर ए बी हो जाएगा, यानी फोर इंटू तिरासी बट्टे आठ यानी कि तिरासी बट्टे दो, ये बराबर हो जाएगा आठ का स्क्वायर चौंसठ, यानी ये इधर आ जाएगा तिरासी बटे दो इधर आ जाएगा, चौंसठ दूना एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस अगर तिरासी में से तो ये पैंतालीस बटे दो मिल जाएगा। फिर से स्क्वायर कर दीजिए तो ये हो जाएगा सोलह A power four plus B power four plus two times of four in four A square into B square, यानी eight A square B square, यानी कि तिरासी बटे आठ का होल स्क्वायर। तो ये तिरासी बटे आठ का होल स्क्वायर ये हो जाएगा तिरासी का स्क्वायर बटे आठ, और ये बराबर हो जाएगा पैंतालीस का स्क्वायर बीस पच्चीस बटे चार, ठीक है। अब इसको इधर लाएंगे तो ये सोलह A power four plus B power four मिल जाएगा बीस पच्चीस बटे चार माइनस तिरासी का स्क्वायर बटे आठ, ये आपका हो जाएगा चार हज़ार पचास माइनस तिरासी का स्क्वायर बटे आठ आपका आंसर हो जाएगा। तो ये आपको सॉल्व करना है, ये आपके लिए होमवर्क है। और इसी के साथ ही सारे प्रश्न खत्म होते हैं आपके 15 अप्रैल के, ठीक है। और I hope आपको सारे प्रश्न समझ में भी आए होंगे। और ये सिंगल टेक में रिकॉर्डेड वीडियो है, I hope आप लोग वीडियो को लाइक करोगे और शेयर भी करोगे। टेलीग्राम चैनल से जो लोग नहीं जुड़े हैं पीडीएफ के लिए जुड़ सकते हैं। बाय बाय, टेक केयर। अगली शिफ्ट के साथ बहुत जल्द मिलते हैं। बाकी चैनल पे बहुत सारी previous year solve playlist available हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं और क्लिक करके जाके कोई भी वीडियो देख सकते हैं। Bye bye, love you all, good luck, पढ़ते।